जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं balancing of a chemical equation. किसी भी chemical equation को कैसे बैलेंस करते हैं। किसी भी क्लास का कोई भी बच्चा हो, चाहे वो एट्थ का हो, नाइन्थ का हो, टेंथ का हो, इलेवेंथ का हो, ट्वेल्थ का हो, बीएससी का हो, एमएससी का हो, सर किसी भी क्लास का हो, जब तक उसने केमिस्ट्री पढ़नी है, केमिस्ट्री का एग्जाम देना है, बैलेंसिंग का आना जरूरी है। चाहे नीट का हो, जेई का हो, ये तो मैं भूल ही गया था, सबके लिए जानना जरूरी है balancing of a chemical equation. A chemical equation must follow law of conservation of mass. It means mass of reactant should be equal to the mass of product. बच्चों केमिकल रिएक्शंस के लिए कुछ लॉज दिए गए हैं, उन लॉज में से एक लॉ है law of conservation of mass. ये नियम कहता है कि किसी भी रिएक्शन के अंदर रिएक्टेंट की अमाउंट जो है वो हमेशा इक्वल होनी चाहिए प्रोडक्ट की अमाउंट की। क्या ये आपको क्लियर है? इसलिए बैलेंस करना जरूरी होता है। Balance equation is known as stoichiometric equation. आप जानते हैं कि किसी भी रिएक्शन को बैलेंस करने में आप टू, थ्री, फोर कोई नंबर यूज करते हैं, क्लियर है आपको? लेकिन ये जो नंबर होता है ये नंबर ही कहलाता है स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। तो जब रिएक्शन बैलेंस हो जाती है तो वो कहलाती है stoichiometric equation. During balancing formula of substance और कंपाउंड शुड रिमेन सेम। बच्चों आपको ध्यान रखना है कि जब आप बैलेंसिंग करेंगे तो वहां पर जो किसी भी कंपाउंड का फॉर्मूला होगा, जैसे वाटर के लिए एच टू ओ यूज करेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड के लिए H two S O four use करेंगे, तो उस फॉर्मूले में आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। क्या ये आपको क्लियर है? अगर कहीं पे एच टू ओ लिखा है और आप ऑक्सीजन बैलेंस करने जा रहे हैं तो वहां पर एच टू ओ टू मत कर दीजिएगा। अगर आपने फॉर्मूला चेंज किया तो आपकी रिएक्शन equation ही चेंज हो जाएगी, जो कि गलत होता है। If equation is not given, then develop an equation from the given language with their physical state in bracket. बच्चों अगर आपको बैलेंस करने के लिए कोई केमिकल रिएक्शन ऑलरेडी दिया है तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं भी दिया है तो टेंशन मत लो, टेंशन नहीं लेने का है। तो अगर आपको कोई लैंग्वेज दिया है वहां पे, तो उस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग आप कोई भी केमिकल रिएक्शन वहां पे डेवलप करेंगे, जनरेट करेंगे। और साथ के साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो आप वहां पे रिएक्शन जनरेट करेंगे, वहां पर जो फॉर्मूले आएंगे कंपाउंड्स के, उनकी आपको फिजिकल स्टेट भी दिखानी है कि वेदर इट इज सॉलिड और लिक्विड और गैस। ब्रैकेट में आप एस एल जी लिख के ये दिखाएंगे कि जो आप रिएक्शन के अंदर कंपाउंड ले रहे हैं उसकी स्टेट कौन सी होगी। और ऐसा हम लोग प्रैक्टिस में देखेंगे।
अब लेते हैं methodology to balance the equation. किसी भी chemical equation को कैसे बैलेंस करते हैं। Three common way are adopted for the balancing equation. बच्चों, किसी भी chemical equation को बैलेंस करने के लिए तीन मेथड यूज किए जाते हैं। इस वीडियो में हम शुरू के दो मेथड के बारे में जानेंगे और तीसरे के लिए हम लोग अगली वीडियो में जाएँगे। ये हमारे तीन मेथड होते हैं। पहला है हमारा table मेथड, दूसरा है हमारा हिट एंड trial मेथड, तीसरा है हमारा ABCD मेथड। तो आइए बच्चों, पहला लेते हैं table मेथड, जिसमें हम लोग जानेंगे कि table मेथड को यूज करके हम लोग किसी भी गिवन equation को कैसे बैलेंस कर सकते हैं। अप टू टेंथ क्लास ये मेथड बच्चों काफी कॉमन है, काफी इजी और सिस्टमेटिक मेथड है। तो पहले हम लोग यही डिस्कस करेंगे। जो रिएक्शन आपको दी है या आपने जनरेट करी है, उस रिएक्शन में आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दो साइड बना के वहां पे एक table जनरेट करते हैं, जिसमें आप लोग एलिमेंट के नंबर को शो करते हैं। Check which atom is not balance, और जो वहां पे आपको एलिमेंट का नंबर दिखाने के बाद table बनेगी, उस table में आपको ये देखना है कि कौन सा एटम बैलेंस नहीं है। Multiply with smaller possible number to balance it. आपको देखना है कि जो आपका एटम बैलेंस नहीं है उसको आप बैलेंस करेंगे किसी भी छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद। अब जो पॉइंट हमने ऊपर डिस्कस किए थे उनको यूज करने का टाइम आ गया है। तो देखिए यहाँ पे एक लैंग्वेज दिया है, क्वेश्चन दिया है, water is obtained by the combustion of hydrogen gas in air, show the conversion by a balance equation. बच्चों, हाइड्रोजन गैस को एयर में कंबस्ट करा के वाटर बनाया जाता है। अब आपको ये जो प्रोसेस है, जो ये रिएक्शन है वाटर बनाने की, ये बैलेंस equation की हेल्प से शो करनी है। सबसे पहला तरीका ये होता है कि आपके पास एक chemical equation होनी चाहिए। अगर दिया है तो बहुत अच्छा है, नहीं दिया है तो हम लोग डेवलप करेंगे। अब आप यहाँ पे देखिए, इस क्वेश्चन में क्लियरली कह रहा है कि हाइड्रोजन गैस को एयर में कंबस्ट करा रहा है। आप जानते हैं हाइड्रोजन गैस हो या कोई भी गैस हो, किसी भी गैस को कंबस्ट कराने के लिए सपोर्टिव गैस होती है ऑक्सीजन। तो hydrogen gas oxygen O2 gas के साथ रिएक्ट कराएँगे तब जाके कंबशन होगा और मिलेगा आपको वाटर। आप जानते हैं हाइड्रोजन गैस को H2 से दिखाते हैं, ब्रैकेट में हमने G लिखा है, प्लस ऑक्सीजन को हम लोग O2 gas से दिखाते हैं तो G लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हैं, क्योंकि दोनों जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन है गैसेस फॉर्म में रहते हैं और हम लोगों ने इनको हीट किया, ट्रायंगल का मीन्स हीट होता है और हमारा बना है वाटर। बच्चों ये जो वाटर होगा ये बनेगा हमारा लिक्विड स्टेट में, क्लियर है आपको। यहाँ पे हमने पहला स्टेप पूरा कर लिया है, हमारे पास एक equation आ गई है जो equation बैलेंस नहीं है। अब हम लोगों को यहाँ पे एक table जनरेट करना है, तो आइए डेवलप करते हैं। Table के लिए मैंने आपको यहाँ पे तीन पॉइंट रिपोर्ट किए हैं। यहाँ पे एलिमेंट लिया है, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड लिया है और उसके बाद राइट हैंड साइड लिया है। आप देख सकते हैं इस रिएक्शन के अंदर दो एलिमेंट मेनली यूज हो रहे हैं, hydrogen and oxygen. Left side जो रिएक्टेंट साइड होती है, राइट साइड जो होती है प्रोडक्ट साइड होती है। लेफ्ट हैंड साइड में हाइड्रोजन कितने एटम है, दो। क्लियर हुआ आपको।
ऑक्सीजन एलिमेंट के लिए यहाँ पे दो एटम है तो O2 में आप देख पा रहे हैं दो हो गया। आप राइट हैंड साइड चलते हैं, प्रोडक्ट साइड चलते हैं। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन जो है वो कितने हैं सर, दो हैं। ऑक्सीजन का सर यहाँ पे वन होगा, जब कुछ नहीं लिखा होता है तो वहां पे वन होता है, ये आप जानते हैं। तो आप देखिए कि यहाँ पे कौन बैलेंस है, हाइड्रोजन के एटम दोनों साइड टू टू है, it means ये बैलेंस हो चुका है। ऑक्सीजन को देखिए लेफ्ट हैंड साइड में दो है, लेकिन राइट साइड में ऑक्सीजन का एटम केवल एक है, ऑक्सीजन बैलेंस नहीं है, तो हम लोगों को ऑक्सीजन बैलेंस करना है। आप देखिए कि मैं यहाँ पे क्या करूं, किस नंबर का मल्टीप्लाई करूं जिससे मेरा ऑक्सीजन बैलेंस हो जाए। तो सिंपल तरीका है सर कि अगर आप यहां पर राइट साइड में वाटर के अंदर टू का मल्टीप्लाई कर देते हैं, अगर मैं यहां पे टू का मल्टीप्लाई करता हूं तो इसका मतलब होगा कि ये टू का मल्टीप्लाई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों में होगा, कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहां पे टू का मल्टीप्लाई कर दिया एच टू ओ में, तो यहां पर हाइड्रोजन एटम का नंबर जो है वो फोर हो जाएगा, क्लियर है आपको, और ऑक्सीजन का नंबर टू हो जाएगा। तो सर मल्टीप्लाई करने के बाद राइट साइड में ऑक्सीजन तो हमारा बैलेंस हो चुका है टू टू, लेकिन जो हाइड्रोजन का नंबर है वो बैलेंस नहीं है। अभी देखिए पहले बैलेंस था, अब बैलेंस नहीं है। राइट साइड में हाइड्रोजन एटम का नंबर फोर हो गया है और लेफ्ट साइड में हाइड्रोजन का नंबर केवल टू है। तो क्या कीजिएगा, अगर यहाँ पे लेफ्ट साइड में भी टू का मल्टीप्लाई कर दें तो आप जानते हैं कि यहां पर भी हाइड्रोजन का नंबर फोर हो जाएगा। It means मुझे यहां पे टू का मल्टीप्लाई कर देना चाहिए। अब आप ही बताइए कि क्या ये रिएक्शन बैलेंस है? हाँ सर, ये रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है। एच और ओ एटम का number left side as well as right side equal हो गया है और यहां पे आपने बैलेंस करने के लिए स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट यूज किए हैं। So that's why this reaction will be known as stoichiometric equation और रिएक्शन। हो सकता है कुछ बच्चों को ये रिएक्शन क्लियर ना हुई हो तो उनके लिए एक रिएक्शन और बनती है। यहाँ पर बोलता है कि nitrogen gas reacts with hydrogen gas in presence of iron and molybdenum to give ammonia gas. Show the following reaction by a balance equation. यहां पर नाइट्रोजन गैस हाइड्रोजन गैस के साथ आयरन और मोलिब्डेनम कैटलिस्ट की प्रेजेंस में अमोनिया गैस बना रही है। इस रिएक्शन को आप बैलेंस इक्वेशन या रिएक्शन की हेल्प से शो करें। हम लोगों को यहाँ पे रिएक्शन नहीं मिला है, केवल थ्योरी मिला है, केवल ज्ञान मिला है, तो ज्ञान को हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे chemical equation में। नाइट्रोजन गैस को हम लोग N2 से दिखाते हैं, आप जानते हैं। हाइड्रोजन गैस को हम लोग H2 से दिखाते हैं, दोनों गैस है तो ब्रैकेट में हमने G लिखा हुआ है। आयरन और मोलिब्डेनम को हम लोग एरो के ऊपर लिख देंगे, क्लियर है। अमोनिया गैस का फॉर्मूला NH3 होता है, आप जानते हैं, ब्रैकेट में हमने G लिख दिया है, क्लियर। उसके बाद आप जानते हैं कि आपको यहाँ पे table डेवलप करना है। table के अंदर आप तीन चीजें लेंगे, एक तरफ एलिमेंट लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, राइट हैंड साइड लेंगे।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन केवल दो ही एलिमेंट यूज कर रहे हैं। लेफ्ट हैंड साइड में नाइट्रोजन के एटम दो हैं, क्लियर है, और हाइड्रोजन के एटम भी यहाँ पे टू दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड में, प्रोडक्ट साइड में, तो यहाँ पे नाइट्रोजन का एक एटम है, क्लियर है, ये रहा बच्चों एक, हाइड्रोजन के तीन एटम है। तो आप देखिए कौन सा एटम बैलेंस है, क्या नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का नंबर दोनों साइड सेम है? सर दोनों साइड सेम नहीं है, दोनों इम्बैलेंस है, दोनों बैलेंस नहीं है, दोनों को बैलेंस करना है। अब आप यहाँ पर नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए अगर यहाँ पर बच्चों मैं टू कर दूँ तो नाइट्रोजन का नंबर सेम हो जाएगा। उसके लिए मुझे राइट हैंड साइड में अमोनिया एन एच थ्री में टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर मैं टू का मल्टीप्लाई करूँगा तो इस टू का मल्टीप्लाई एन में भी होगा और एच में भी होगा, कुछ इस तरीके से आप समझ पा रहे हैं। तो बताइए एन का नंबर कितना हो जाएगा? एन हमारा दो हो जाएगा और हाइड्रोजन हमारा सिक्स हो जाएगा इस टू की मल्टीप्लाई करने के बाद। तो देखिए टू का मल्टीप्लाई करने के बाद नाइट्रोजन तो आपका इक्वल हो गया है टू टू, लेकिन हाइड्रोजन का नंबर जो है वो इक्वल नहीं है बच्चों, क्लियर है आपको। हाइड्रोजन राइट साइड में सिक्स है जबकि लेफ्ट साइड में टू है। तो क्या कीजिएगा, हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए आपको स्मॉलर नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है। तो मैं अगर यहाँ पे तीन का मल्टीप्लाई करता हूं तो यहाँ पे हाइड्रोजन एटम का नंबर सिक्स हो जाएगा। तो आप ही बताइए कि क्या अब हाइड्रोजन बैलेंस हो गया है, एच एटम का नंबर सेम हो गया है? सर हाँ, लेफ्ट साइड और राइट साइड सिक्स सिक्स हो गया है, एन का नंबर भी टू टू हो गया है। It means this reaction is balance now. आपने बैलेंस करने के लिए स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट लगाया है, रिएक्शन में यूज किया है। So this balance equation is known as stoichiometric equation. क्या ये आपको क्लियर है? अब लेते हैं बच्चों दूसरा मेथड जो था हमारा हिट & trial मेथड। तो आइए जानते हैं किन चीजों का, किन पॉइंट्स का हमको ध्यान रखना है इस मेथड को यूज करने से पहले। Generate the equation if not given. अगर रिएक्शन दिया है तो बहुत अच्छा है, लेकिन नहीं दिया है तो टेंशन नहीं लेने का, जनरेट कर लेने का, जैसे कि हमने पहले मेथड में किया था। Balance the atoms of that element which occurs at minimum number of place on both side. आपको देखना है कि जो लेफ्ट और राइट में जो आपके एलिमेंट के एटम है, किस एटम का नंबर कम आ रहा है। जिस एटम का नंबर दोनों साइड कम आता है पहले उसी को बैलेंस करने का है। Mention states of reactants and products in bracket. आपको पता है, आप पहले मेथड में करके आए हैं कि जो आप रिएक्शन बनाएँगे, जब डेवलप करेंगे या जो आपको दिया होगा उसमें आप उनकी स्टेट को ब्रैकेट के अंदर शो करेंगे एस एल जी के द्वारा। Two elements have same frequency of occurrence, then balance first metallic element. अगर किसी रिएक्शन के अंदर आपको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों एलिमेंट का एटम के नंबर कम मिलते हैं, यानी दो तरह के ऐसे एटम हैं जिनके नंबर सबसे कम है और इक्वल हैं, मान लीजिए दो दो हैं, तो आप क्या कीजिएगा, तो आपको देखना यह है कि जब ऐसा केस मिल जाए कि जहाँ पे एटम जो दो ऐसे हो जिनका नंबर कम भी हो और इक्वल हो जाए, तब वहाँ पर आप उनमें से जो मेटेलिक एलिमेंट होगा उसको पहले बैलेंस करेंगे। मैं आपको क्लियर करता हूँ एग्जाम्पल के साथ।
आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आयरन जो है वो स्टीम H2O gas का मतलब स्टीम होता है, स्टीम के साथ रिएक्ट करके आपको आयरन ऑक्साइड दे रहा है और हाइड्रोजन गैस बना रहा है। क्लियर है? ये रिएक्शन आपको बैलेंस करना है हिट एंड ट्रायल मेथड से। तो तरीका बिल्कुल साफ है, तो इसमें आपको कोई table बनाने की जरूरत नहीं है, no need to draw any table. आपको सिंपल पेन उठाना है और उसको बैलेंस कर डालना है। तो आप देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड और राइट साइड अगर आप देखिए तो यहाँ पे तीन तरह के एलिमेंट या तीन तरह के एटम दिखाई देंगे, F E, H, O. Clear? इन तीनों तरह के एटम में आप देखिए किस टाइप के या कौन से एटम है जिनका नंबर दोनों साइड आपको कम से कम, सबसे कम दिखाई दे रहा है। तो आप देखिए Fe जो है उसका नंबर यहाँ पे सबसे कम दिखाई दे रहा है, क्लियर है। और दूसरा है हमारा ऑक्सीजन O जिसका नंबर यहाँ पे कम है। अब इस रिएक्शन के अंदर आप किसको बैलेंस करें, पहले Fe को बैलेंस करें या O को बैलेंस करें, तो आपको देखना है Fe और O में मेटलिक कौन सा है, तो मेटलिक हमारा Fe होता है, तो पहले आप बैलेंस Fe को ही कीजिएगा। Fe को बैलेंस करने के लिए आप देखिए कि यहाँ पे Fe का नंबर, एटम का नंबर जो है वो एक है, लेकिन राइट साइड में थ्री है जी। तो बैलेंस करने के लिए अगर मैं यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई करता हूं तो देखिए Fe का जो एटम का नंबर होगा, Fe मेरे तीन हो जाते हैं। क्या ये क्लियर है? राइट साइड में भी Fe मेरा तीन है, क्लियर है। ये लिखने का जरूरत नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए ड्रॉ किया गया है, आप ऐसा मत लिखिएगा। लेकिन यहां पर देखिए हाइड्रोजन का नंबर जी मेरा दो है, क्लियर है। राइट साइड में भी H का नंबर जो है, एटम का नंबर दो है, तो H भी बैलेंस है, O balance नहीं है। O को बैलेंस करने के लिए अगर मैं लेफ्ट साइड में H2O के सामने फोर का मल्टीप्लाई करता हूं तो देखिए जी मेरा H जो है वो एट हो जाएगा अब, और जो मेरा O है जी O मेरा फोर हो जाएगा। क्या आपको क्लियर है? तो सर देखिए O भी फोर था, O भी लेफ्ट साइड में और राइट साइड में फोर फोर हो गया है, इक्वल हो गया है, लेकिन H का नंबर बैलेंस नहीं है, वो बिगड़ गया है जी। H जो लेफ्ट साइड में वो एट है, राइट साइड में दो है जी। अब क्या कीजिएगा, अगर मैं राइट साइड में H2O में यहां पर, यहां पर फोर का मल्टीप्लाई कर देता हूं तो कैसा रहेगा जी? तो देखिए ये हो गया Fe3, O four, O four, H eight, H eight. So this reaction is balance now. अब आप देख सकते हैं कि ये रिएक्शन बैलेंस हो गया है। This balance equation is known as stoichiometric equation, क्योंकि आपने बैलेंस करने के लिए यहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट लगाया है। क्या ये आपको क्लियर है? और यहाँ पर आपने table नहीं बनाई है, सिर्फ आपने एटम का नंबर देखा और सिंपल से तरीके से आपने इसको बैलेंस कर दिया। This method is known as hit and trial method. पूरी केमिस्ट्री में जनरली जो सबसे ज्यादा यूज होने वाला मेथड है, चाहे वो बच्चे करें, स्टूडेंट करें या टीचर करें, मेनली लोग हिट एंड ट्रायल मेथड ही यूज करते हैं, क्योंकि जब आपकी प्रैक्टिस हो जाती है तो आप बड़े से बड़े रिएक्शन को बहुत जल्दी इजीली बैलेंस कर जाते हैं सिर्फ इन नंबर की हेल्प से। तो होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। आज की वीडियो में हमने balancing of chemical equation देखा, दो मेथड की हेल्प से हमने उनको किया, सीखा, जाना। पहला था हमारा बाय table मेथड, दूसरा था हमारा हिट & trial मेथड। अभी एक तीसरा मेथड बचा है ABCD मेथड, वो हम लोग तब यूज करते हैं जब ये दोनों मेथड से आपकी रिएक्शन बैलेंस नहीं हो पाती है, तो वो भी जानना जरूरी है। और अगर वो आप जान लेते हैं तो दुनिया की कोई भी रिएक्शन होगी वो इजीली बैलेंस हो जाएगी।